गाउं में रतन और बिर्जु नाम के धनी दो पड़ोसी रहा करते थे। एक दिन की बात है रतन किसी काम से बाजार जा रहा था कि तभी रास्ते में मुख्यार रतन को रोब कर बोला। क्या है रतन आज गल बाजार में बहुत कम दिखाई दिरते हो। उसे एक जरूरी काम था। हाँ हाँ बोली मुख्या जी क्या काम था। रतन हमारे गाउं में कोई अस्पताल नहीं है और इसलिए हम सब गाउंवाले आपस में मिलकर के एक अस्पताल बनवाने जा रहे हैं। ये तो बहुत शुब कम है मुख्या जी बताईए मैं इसमें आपकी क्या साहता कर सकता हूं। अपनी मर्जी से जितनी तुम्हारी हैसियत हो उतना दान तुम दे दो। मुख्या की बात सुनकर रतन ने अपनी जेव से सौ रुपय का नोट निकाल कर मुख्या को पकड़ा दिया। रतन सिर्फ सौ रुपया? मेरी बस इतनी हैसियत है मुख्या जी। इतना कहकर रतन महां से चला गया। मुख्या खराब मूड लेकर सीधे बिर्जु के घर चला गया। अरे आईए मुख्या जी। बड़ी लंबी उम्र है आपकी। मैं आपको ही याद कर रहा था। कैसे हो बिर्जु। सब गोज कुशल मंगल तो है न। इस्वर की कृपा है मुख्या जी। सब कुछ सही है और सुनाईए कैसे आना हुआ। अरे तुमने तो सुनाई होगा कि गाउ में एक अस्पताल बन रहा है। हाँ मैंने सुना है और मुझे यह भी पता है कि सभी गाउवाले आपस में मिलकर चंदा दे रहे हैं। इसलिए आपके आने से पहले ही मैंने 10 लाख रुपए का चेक आपके नाम का काट रखा है। क्या बात है बेजू। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। लेकिन तुमने चेक मेरे नाम क्यों काटा। हॉस्पीटल के नाम जही चेक काट देते। आप हमारे गाओं के मुख्या हैं। मुझे आप पर पूरा भरोसा है। एक तुम हो और एक वो तुमारा पडोसी रतन है। जानते हो उसने अस्पताल को कितना दान दिया है। इतना बोलकर मुख्या वहां से चला गया। कुछ देर बाद बिर्जु संपत के साथ अपने खेत में चला गया। संपत बिर्जु से बोला। इस गाओं में सबसे ज़्यादा दान हॉस्पीटल को आपने दिया है। अब तो हॉस्पीटल का उद्गाटन आपके ही हाथ होगा। जब सबसे अधिक दान मैंने किया है तो फिर उद्गाटन भी मेरे ही हाथ होगा। वैसे मुझे रतन से ऐसी उमीद नहीं थी। वह इतना कजूस निकलेगा। यह नहीं कभी सवचा था। संपत की बात सुनकर बिर्जु मुस्कुरा कर रह गया। समय ऐसे ही बीठता गया। एक दिन की बात है। रतन अपने घर पर अपनी पत्नी के साथ भोजन कर रहा था। कि तब ही गाउं का एक व्यक्ती वहां आ गया। क्या हुआ शामलाल चाचा। आप इतने घबराय हुए से क्यों है। रतन, मेरी पत्नी बहुत बीमार है। डॉक्टर ने उसका ऑपरेशन बता दिया है। और तुम तो मेरी हालत जानते हो। मैं तुमसे यहाँ पर मदद मांगने के लिए आया हूँ। चिंता मत करो शामलाल चाचा। इश्वर पर भरोसा रखो, सब कुछ सही हो जाएगा। मुझे दस हजार की शक्त जरूरत है रतन। और इस पूरे गाहों में सिर्फ तुम ही हो। जिससे मैं पैसे उधार मांग सकता हूँ। मैं तुम्हारे पैसे बहुत जल्द लोटा दूँगा। मुझे माफ कर दो श्यामलाल चाचा। मेरे पास दस हजार रूपए अभी इस समय नहीं है। इस समय मैं तुम्हारी दो हजार रूपए की मदद कर सकता हूँ। इतना कहकर रतन ने दो हजार रूपए श्यामलाल को पकड़ा दिये। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी रतन क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है कि मैं तुम्हारे पैसे लटाऊंगा ऐसी बात नहीं है श्याम चाचा मुझे आप पर पूरा भरोसा है लेकिन यकीन मानिए मेरे पास इस वक्त सिर्फ दो हजार रुपे ही पड़े है जो मैं आपको देने के लिए तैयार हूँ यह दो हजार भी अपने पास रख लो जहां से मैं बाकी रुपे का इंतिजाम करूँगा वहाँ से मैं 2000 रुपे का भी इंतिजाम कर लूँगा अरे लाना थे तुम पर रतन इतनी धन दौनत होने के बाद भी किसी व्यप्थिकी मदद तक नहीं कर सकते शामलाल क्रोधित होता हुआ घर से बाहर निकला रतन शामलाल को आवाज लगाता हुआ घर से बाहर आ गया मगर शामलाल ने उसकी बात नहीं सुने तभी रतन की पत्नी भी घर से बाहर निकल कर आ गई अजी लगता है शामलाल चाचा को पैसों के कुछ ज़्यादा ही ज़रूरत होगी मैंने उन्हें कभी इतने गुस्से में नहीं देखा क्या मैंने उन्हें पैसे दिने से इंकार किया था मेरे पास सिर्फ इतने ही पैसे पड़े हुए है मेरी समझ में नहीं आता कि आपके पास अच्छी खासी खेती है हर सल आपके फसल गाउं में सबसे अच्छे दामों में बिखती है आपके पास से इतना बैसा आखिर जाता कहा है भूलो मत कि हमारे बच्चे गाउं से बाहर शहर में पढ़ते हैं उनकी स्कूल और मेंटिनिंस का खर्चा कितना आता है और फिर हमारे घर के खर्चे भी कुछ कम नहीं है इधर श्यामलाल आखों में आँसू लिये हुए जा रहा था कि तब ही रास्ते में उसे गाउं का मुख्या मिल गया अरे क्या वाद है श्यामलाल तुमारी आखों में ये आँसू क्यों सब कुछ गुसलमंगल तो है अब क्या बताओ मुख्या जी मेरी पतने की तब्यात कुछ दिनों से ठीक नहीं चल रही हाँ इस बात को मैं जानता हूँ क्या हुआ बोलो डॉक्टर ने उसका ऑपरेशन बता दिया है मुख्या जी मुझे इस वक्त दस हजार रुपए की सक्त सरूरत है और आप तो मेरी हालत जानते हो मैं बड़ी उमीद लेका रातन के पास दस हजार रुपए उधार मांगने गया था मगर उसने तुमें दस हजार रुपए नहीं दिये होंगे और यही कहा होगा कि उसके पास पाईसे नहीं है हाँ आपने बिल्कुल सही कहा आपको कैसे पता क्योंकि जो वक्त होस्पीटल के दान में भी कंजूसी करता हो उस वक्त के बारे में हम क्या ही कह सकते हैं अरे वह तो पुर्णे का काम करने में भी घबराता है मुख्या जी आप ही मेरी कुछ मदद कीजिए इस गाव में सिर्फ एक ही व्यक्ति है जो तुमारी मदद कर सकता है वह है बिर्जू तुम्हें इसी वक्त बिर्जू के पास जाना चाहिए मुख्या की बात सुनकर श्यामलाल दोड़ता हुआ बिर्जू के घर चला गया और उसे अपनी सारी स्थिती बता दी अरे तो तुम्हें उस कंजूस रतन के पास जाने की क्या वे सकता थी श्यामलाल चाचा तुम सीधे मेरे पास आते इतना कहकर बिर्जू ने बीस हजार रुपए की रकम श्यामलाल को पकड़ा दी लेकिन मुझे सिर्फ दस हजार रुपए किया वे सकता है श्यामलाल चाचा आप बहुत ही भोले हैं अरे भाई ऑपरेशन के बाद दवाईयां वेगरा में भी बहुत खर्चा आता है उसका इंतजाम आप कहां से करेंगे इसलिए ये बीस हजार रुपए आप रख लीजे मैं तुम्हारी ये पैसे बहुत जल्द लोटा दूगा बेटा श्याम लाल चाचा इन पैसों को लोटाने की कुई अर्शिक्टा नहीं है यह पैसे मैंने तुम्हें अपना पिता समझ कर दिया है और एक बेटे को अपने पिता के ऊपर किया गया ऐसान कोई ऐसा नहीं होता बलकि कर्तव भी होता है श्यामलाल खुश होता हुआ वहां से चला गया इतना बोर्पत अपने गोदाम में आ गया कि तब ही वहां पर संपत दोरता हुआ आया ये क्या बिर्जु भाई मैंने सुना है कि आपने श्यामलाल को 20,000 रूपे दान में दे दिये वो पूरे गाउ में आपकी प्रसंसा के पुलबाद रहा है अच्छा तो बात पूरे गाउ में भी फैल गई आखिर उस विकारी को 20,000 रूपे देने क्या जरूआती मैं आपसे कबसे 5000 रूपे मांग रहा हूँ मुझे तो आप दे नहीं रहे बकवास बंद करो संपत तुम हर महीने अपनी तनख्वा ले जाते हो फिर भी अगर तुम्हें पैसे और चाहिए तो मैंने क्या तुम्हें मना किया है क्या कुछ दिनों बाद गाउं में अस्पताल बन कर तैयार हो गया मुख्या ने अस्पताल का उद्घाटन करने के लिए बिर्जु को ही बुलवाया था सारे गाउं वाले अस्पताल के सामने एकत्र थे तभी बिर्जु की नजर रतन पर पड़ी अरे रतन तुम भी अस्पटाल को देखने के लिए आये हो यू भीड में क्यों खड़े हो रतन भीड से निकल कर बिर्जु के साम में आकर खड़ा हो गया रतन तुम यहां क्यों आगए कभी तुम्हें ऐसा तो नहीं लग रहा है कि हमारा अस्पटाल का उद्घाटन तुमारे ही हाथों करवाने का इरादा है नहीं मुख्या जी मुझे उद्घाटन करने का कोई शौक भी नहीं है मैं तो बस यह चाहता हूँ कि गाउं में अस्पटाल जल्दी शुरू हो जाए ताकि गाउंवालों को परिशानी ना हो हाँ हाँ पटा है इसलिए तुमने चंदे में केवल सौ रुपए दिये थे मुख्या जी यह बताई कि अब क्या देरी है अरे बस डाक्टरों की टीम यहाँ पर पहुचने वाली होगी मुख्या ने तना कहा ही था कि तभी डाक्टरों की टीम वहाँ पहुच गई बिर्जु अस्पटाल का रिबन काटने ही बाला था कि तभी अचानक बेहोश होकर गिर गया अरे यह क्या हुआ यह अचानक बेहोश कैसे हो गया बिर्जु को तुरंत उसी अस्पटाल में एडमिट कर दिया और डाक्टर उसकी जांच परदाल करने लगे एक डाक्टर रूम से बाहर निकल कर मुख्या से बोला इनके परिवार वाले कहा है बिर्जु के परिवार वाले तो सब अमेरिका में रहते हैं डाक्टर बिर्जु गाओं में अपने साथी संपत के साथ रहता है इसके परिवार वाले कमी कमी यहां आते हैं बात असल में यह कि मुख्या जी कि बिर्जु की एक किड्णी बुई तरह से खराब हो चुकी है अगर अभी इसकी किड्णी ट्रांस्प्लांट नहीं किया गया तो इसकी जान जा सकती है चिंटा मत कीजिए डाक्टर हमारे गाउं में बिर्जु ने इतने लोगों की मदद किया कोई न कोई किड्णी देने के तैसे प्राइब यह तैयार जरूर हो जाएगा इतना बोलकर मुख्या वहांसे चला गया मुख्या ने गाउं के हर व्यक्ति से बिर्जु के लिए किड्णी मांगी मगर सब ने किड्नी देने से इंकार कर दिया सिवाए एक के कुछ दिनों बाद बिर्जु स्वस्थ हो गय मुख्या अस्पताल में बिर्जू से मिलने के लिए आया इसवर का लाख लाख शुक्र है कि तुम स्वस्त हो गए मुख्या जी मेरी एक किड्नी खराब हो चुकी थी गाउं के ही किसी व्यक्ति ने मुझे अपनी एक किड्नी दान दी है मैं जानना चाहता हूँ ये काम मेरे वफादार साथी संपत के लावा और कोई नहीं कर सकता नहीं बिर्जू तुमारा वफादार साथी तो संपत किड्नी का नाम सुनते ही भाग गया गाउं के हर व्यक्ति ने तुम्हें किड्नी देने से इंकार कर दिया तो फिर कौन है वो जिसने मुझे किड्नी दी मैं उसका अभार व्यक्त करना चाहता हूँ हाला कि अगर मैं अपनी सारी दौलत भी उसके करदों में लाकर रखता हूँ तो मैं उसका करज नहीं चुका सकता उसने मना किया है कि तुम्हें उसका नाम न बताए जाए अब तुम्हें घर चलना चाहिए डौक्टर ने तुम्हें छुट्टी दे दिये बिर्जू मुख्या के साथ अस्पताल से बाहर आया ही था कि तब ही एक कार आकर रुग गई उस कार में से एक वकील निकल कर मुख्या के सामने हाथ जोडता हुआ बोला मुझे बाफ कीजेगा मुख्या जी मुझे आने में थोड़ी देर हो गई कोई बात नहीं वकील साब तो क्या उस महान वक्ति का नाम पता लगा इस फाइल में उस वक्ति का नाम और फोटो मुझूद है जिसने अस्पताल के लिए यह पूरी जमीन दो करोड़ में खरीद करदान दी है इतना कहकर वकील वहां से चला गया मुख्या ने जैसे ही फाइल खोल कर देखा तो उसमेरा तन का फोटो लगा हुआ था यह सब क्या हो रहा है मुख्या जी मैं काफी दिनों से यह पता लगाने का प्रयास कर रहा था कि जिस जमीन पर यह अस्पताल बनकर तयार हुआ है यह जमीन किसने खरीद कर दान में दी है बिर्जू यह जमीन हमारे गाउं के व्यक्ति रतन ने खरीद करदान में दिये जिसे सारा गाउं कंजूस के नाम से बुलाता है मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा कि कहीं रतन की कोई चाल तो नहीं मैं बताना तो नहीं चालता था लेकिन अब तुम्हे वर्ता देता हूँ तुम्हे किड्नी देने वाला कोई और नहीं बलकी रतन है मुख्या की बात सुनकर बिर्जू की आखों में आसु आ गए मुझे रतन के पास ले चलिये मुख्या जी मुख्या बिर्जू को रतन के घर पर ले गया बिर्जू हाथ जोड़ता हुआ रतन से बोला मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें कितना गलत समझा तुमने आखिर बताया क्यों नहीं तुमने एस्पाताल के लिए दो करोन की जमीन खरीद कर दान दी है और ये जानने के बावचूद मैं कितना गलत हूँ तुमने मेरा जीवन बचाने के लिए अपनी किडिन इसक दान कर दी सच्चा दान वह नहीं होता बिर्जू जो बता कर या दिखा कर किया जाए सच्चा दान वह होता है जो छुपा कर किया जाए सच्चा दान वह होता है जिससे किसी का जीवन सफल हो सके मैं गितना गलत हूं मुख्या जी मैं अब तक लोगों को दोखा देता आया हूं मैंने अस्पताल में दान भी दिखावे के लिए किया था सच यह है कि मैं दो नम्मर का काम भी करता था मैं अपने आप को कानून के हवाले कर दूँगा और अपने पापों का प्रैशित करूँगा अपने पापों के प्रैशित करने के लिए तुम्हारा जेल जाना जरूरी नहीं बिर्जू तो माभी और इसी वक्त अपने सारे बुरे धंदे बंद कर दो और अपने बुरे धंदे से कमाई हुई सारी दौलत गरीबों को दान कर दो फिर देखो, तुम्हें तुम्हारे मन को कितनी शांति मिलती है रतन की बात सुनकर बिरजु मुस्कुरा दिया और बिरजु ने ठीक वैसा ही किया उसने अपने बुरे कर्मों से कमाई की सारी दौलत गरीबों में दान कर दी